हमारे plants में लगे हुए फल, फूल, सब्जियाँ अक्सर गिर जाते हैं या समय से पहले ही झड़ जाते हैं। इसका क्या कारण है और इससे कैसे छुटकारा पाया जाए, यानी कि फल, फूल, सब्जी को कैसे गिरने से रोका जाए, आज दोस्तों इसी टॉपिक पर हम बात करेंगे। मैं हूं विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. दोस्तों इसके लिए सबसे पहला और ज़रूरी कारण जो रहता है वो हमारा वेदर यानी कि मौसम रहता है। जब हम लोग के यहाँ पर टेम्परेचर ज़रूरत से ज़्यादा अधिक हो जाता है या फिर कम हो जाता है तो अक्सर जो है plants में लगे हुए फल फूल सब्जी गिर जाते हैं। जब टेम्परेचर जैसे कि हम लोग के यहाँ पर 35 डिग्री सेल्सियस के ऊपर जाने लग जाता है, यानी अधिक होने लगता है, धूप गर्मी अधिक होने लगती है, तो हमारे बहुत सारे प्लांट जैसे मिर्च है, बैगन है, जिसमें कि सारे साल फूल और सब्जी बनते रहते हैं, ये अक्सर जो है फ्लावरिंग गिर, फूल गिर जाते हैं और सब अगर जब कोई छोटा फ्रूट भी बन रहा है तो वो भी गिर जाते हैं। या फिर टेम्परेचर बहुत नीचे हो गया, कम हो गया, ट्वेल्व डिग्री सेल्सियस के नीचे चला गया, ज़्यादा ठंडा पड़ने लग रहा है, तो उस समय टमाटर जैसे, जैसे बहुत सारी सब्जियां हैं वो भी उस समय जो है फूल अपना गिरा देती हैं। इसके अलावा जब ज़रूरत से ज़्यादा पानी दे दिया या ज़रूरत से कम पानी दिया तब भी जो है हमारी सब्जियों के फूल या दूसरे फूल भी गिरने लगते हैं। ज़्यादा पानी देने से भी मॉइस्चर अधिक हो जाता है तो उस समय भी प्रॉब्लम आती है। कम बहुत देंगे पानी तब भी दिक्कत आती है। और दोस्तों जब भी पानी दें, अगर जब सब्जियों में फूल आए हुए हैं उस समय पानी दें तो ये ध्यान रखिए कि पानी अच्छी तरीके से दें और डीपली दें, मतलब ऐसा दें कि plants की जो भी जड़ें हैं वहाँ पर पूरे तक पानी पहुँच जाए। कई बार क्या होता है, हम लोग डरते हैं कि ज़रूरत से ज़्यादा पानी से कहीं फूल ना गिर जाए तो कम कम पानी डालते हैं। उससे क्या होता है कि जो पानी होता है हमारे प्लांट में 2-3 इंच तक जो मिट्टी रहती है वहीं तक मॉइस्चर बना रहता है और नीचे की मिट्टी जो है बिल्कुल सूखी रहती है, तो नीचे की जड़ों को पानी नहीं मिल पाता है, तो उससे भी plants जो है स्ट्रेस में आ जाते हैं और फूल गिरा देते हैं, या कोई फल बन रहा होता है तो भी ड्रॉप हो जाता है। तो दोनों ही केस में जो है प्रॉब्लम ये आती है। दोस्तों ये प्रॉब्लम तब ज़्यादा आती है जब हम लोग अपनी गार्डनिंग ग्रो बैग्स गमलों में करते हैं। ज़मीन में जो plants लगे होते हैं फिर भी इन सब चीज़ों को थोड़ा बहुत बर्दाश्त कर ले जाते हैं। या फिर जो है आप plants को प्रॉपर शेड दीजिए। कई बार जो है plants ग्रीन नेट के नीचे लगे होते हैं, लेकिन ग्रीन नेट के नीचे धूप तो रुक जाती है लेकिन टेम्परेचर हीट बहुत ज़्यादा रहती है, उससे भी जो है plants अपने फल फूल सब्जियों को ड्रॉप कर देते हैं, यानी गिरा देते हैं।
दूसरी चीज़ जो है ये दोस्तों पोषक तत्वों की है। जब हमारे plants फूल से फल में कन्वर्ट करते हैं तब उनको जो है एनर्जी ज़्यादा चाहिए होती है। तो उस समय हमारी मिट्टी में अगर पोषक तत्वों की कमी रह जाती है तो अक्सर जो है प्लांट फूल से फल में कन्वर्ट नहीं होते हैं। तो आप इस बात के चेक करो कि आपने अपनी मिट्टी कैसे बनाई है। आप जो है टाइम टू टाइम खाद या फिर फर्टिलाइज़र, लिक्विड फर्टिलाइज़र कुछ भी जो भी डालते हो वो दे रहे हो कि नहीं दे रहे हो, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा दोस्तों जब प्लांट में बार बार कीड़ों का अटैक होता है तो भी प्लांट जो हैं कमज़ोर हो जाते हैं। उसमें जो लगी हुई कलियाँ रहती हैं, फूल रहते हैं, उनके अंदर कीड़े घुस जाते हैं और उनका रस पीने लग जाते हैं और अंदर ही अंदर उनको खोखला कर देते हैं। जैसे थ्राइप्स है, मिलीबग्स है, एफिड्स है या काले वाले भुनगे, जैसे बहुत सारे कीड़े हैं, स्पाइडर माइट्स वगैरह। तो ये भी चेक करिए कि आपके प्लांट में कहीं कीड़े मकोड़े तो नहीं लगे हैं। अक्सर पत्तियों के नीचे जो है कीड़े लग जाते हैं, तो आप इनको चेक करते रहो। जब प्लांट में फल फूल लगे उसी समय से जो है आप कोई भी ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड स्प्रे करते रहिए, तो जो है कीड़ों का अटैक नहीं होगा। और आखिरी में दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, हमारी जो भी बेल वाली सब्जियां होती हैं, देखिए बेल वाली की बात कर रहे हैं, जैसे कि लौकी है, करेला है, खीरा है, तरोई है, कद्दू है, जो भी बेल वाली सब्जियां हैं फ्रेंड्स, उनमें जो है दो तरीके के फूल निकलते हैं, एक मेल फ्लावर, दूसरा फीमेल फ्लावर। फीमेल फ्लावर के नीचे अक्सर जो है एक छोटी सी वेजिटेबल बनी होती है जिसका वो प्लांट होता है। कई बार अच्छा मेल फ्लावर में ऐसा नहीं होता है, मेल फ्लावर नॉर्मल होता है। कई बार जो है हम लोग सोचते हैं कि जो हमारा फीमेल फ्लावर है वो हमारी सब्जी है, लेकिन दोस्तों वो सब्जी नहीं होती है, वो वास्तव में होता है फीमेल फ्लावर। जब जो है फ्लावर से फीमेल फ्लावर पॉलिनेट हो जाता है तो उसके बाद जो है वो फूल फल में यानी कि सब्जी में कन्वर्ट होता है। पॉलिनेशन के लिए कई बार हमारे नेचुरल पॉलिनेटर्स ही रहते हैं, जैसे कि मक्खी है, मधुमक्खी है, तितली है, चींटियां हैं, ये सब पॉलिनेटर्स होते हैं। तो ये फ्रेंड्स अपने आप ही जो है पॉलिनेट कर देते हैं plants को। और कई बार जो होता है जब ये नहीं अवेलेबल रहते हैं, तो गार्डनिंग करते हैं, बहुत हाइट में है, तो ये नेचुरल पॉलिनेटर्स पहुंच नहीं पाते हैं, या फिर जब बहुत ज़्यादा ठंडक पड़ती है, बहुत ज़्यादा गर्म पड़ता है तो उस समय नहीं पहुंच पाते हैं, हमारे plants नेचुरल ढंग से पॉलिनेट नहीं हो पाते हैं, तो वो कैसे कन्वर्ट होंगे फूल से सब्जी में। तो फ्रेंड्स उस समय जो है हमें ऊपर से अपने हाथों से पॉलिनेशन करना होता है। हाथों से करने के लिए बहुत सिंपल ढंग है, वैसे तो हम ऑलरेडी एक बार बता चुके हैं, लेकिन एक बार फिर से हम आपकी जानकारी के लिए बता रहे हैं कि जैसे हमारा जो मेल फ्लावर है जो कि नॉर्मल फ्लावर की तरह लगता है, उसकी पंखुड़ियाँ आप निकाल लीजिए। उसके जो बीच में सर्किल है वहाँ पर दोस्तों येलो पाउडरी टाइप का कुछ सब्सटेंस होगा।
वो फ्लावर के हिसाब से अलग अलग कलर में होगा, जैसे लौकी के वाइट होते हैं तो हो सकता है वाइट उसमें रहे और सब्जियों के पीले होते हैं, किसी में ऑरेंज होते हैं तो अलग अलग रह सकते हैं। तो वो आपको जो बीच वाला हिस्सा है, वो फीमेल फ्लावर के जो बीच वाला हिस्सा है, उसके ऊपर हल्के हाथों से डालना है। वो पाउडर टाइप का सब्सटेंस जो है उसमें गिरे। ये आप ईयरबड से भी कर सकते हो, सिंपल ब्रश से भी कर सकते हो, पेंटिंग ब्रश से भी, या इस तरीके से भी आप कर सकते हो, बहुत नॉर्मल है। इसमें दोस्तों कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं है, बस आप ये ध्यान रखना, आप सब्जी को जो भी आपका फीमेल फ्लावर है उसको बहुत कस के मत पकड़ना, नहीं तो पता लगा आपने सारी एनर्जी लगा दी कस के पकड़ने में और आपका फ्लावर है वो डैमेज हो गया, तो इसको आपको ध्यान रखना है। इससे जो है वो अपने आप ही जो है कुछ दिन बाद उसमें फ्रूट में कन्वर्ट होने लगेगा, सब्जी बनने लगेगी। ये चीज़ जो है आपके बैगन है, मिर्चा है, टमाटर में नहीं होती है, उसमें मेल फीमेल एक ही उसमें होता है, तो उसको प्लांट अगर हवा में हिलता भी है ना तो अपने आप ही वो अपने खुद ही वो सेल्फ पॉलिनेट हो जाता है। लेकिन जो बेल वाली सब्जियां हैं उसमें अक्सर हो जाता है। इसके बाद दोस्तों हम लोग को कोशिश करनी चाहिए बहुत ज़्यादा केमिकल, पेस्टिसाइड, इंसेक्टिसाइड यूज़ ना करें, क्योंकि जब हम लोग फ्रिक्वेंटली इनको यूज़ करते हैं तो ये जो नेचुरल पॉलिनेटर्स हैं ये हमारे बगिया में, बगीचे में नहीं आते हैं। साथ में आपने जहाँ भी सब्जियाँ लगाई हों वहाँ थोड़ा बहुत फूलों को ज़रूर लगाइए, क्योंकि उन फूलों को देख करके ये जो पॉलिनेटर्स हैं वो खींचे चले आते हैं और उससे फ़ायदा हमें ये मिलता है कि हमारी सब्जियाँ अपने आप ही जो है पॉलिनेट हो जाती हैं। इसके बाद जो है आपके फल फूल सब्जियां आपको सब कुछ मिलती रहती हैं। नेचर के आगे दोस्तों हम सब गार्डनर्स जो होते हैं थोड़े से हेल्पलेस हो जाते हैं। हाँ, पेशेंस रखना हमारा काम है। जैसे ही सीज़न उचित होगा, जितनी भी चीज़ें हम लोग के हाथ में पॉसिबल हैं देना प्लांट को, वो सब प्रोवाइड करेंगे, तो आपका फल फूल सब्जियां आपको ज़रूर मिलेंगे। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।